हेलो, जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब channel पे। साथियों, आज हम पढ़ने वाले हैं workshop calculation and science, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर आपके लिए कवर किए हैं और ये जो क्वेश्चन है आईटीआई परीक्षा में बार बार पूछा गया है। तो चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से, जिसमें साथियों पहला क्वेश्चन पूछा गया कि एक जीरो अंश सेल्सियस वाले बर्फ के टुकड़े को जीरो अंश सेल्सियस वाले बीकर में जीरो अंश सेल्सियस के तापमान वाले कमरे में रखा जाता है तो क्या होगा। तो साथियों इस पे जो प्रभाव पड़ेगा इसमें से कोई भी ऑप्शन सही नहीं दिया गया, जो कि ये परीक्षा में पूछा गया था, लेकिन यहाँ पर कोई भी ऑप्शन मैच नहीं किया गया कि पूरा बर्फ गल जाएगा या बर्फ का कुछ भाग गल जाएगा या थोड़ा जल गल जम जाएगा या डी ऑप्शन उपयुक्त में से कोई नहीं। तो साथियों यहाँ पर जितने भी छात्र गए थे एग्जाम देने, जिन्होंने क्वेश्चन का आंसर मारा उन्होंने डी ऑप्शन मारा। तो डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट भी हो जाता है, क्वेश्चन के अनुसार मिला लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, जिसमें अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि किसी वस्तु के तापमान को किससे व्यक्त किया जाता है, डिग्री कोण में या डिग्री तापमान में या कैलोरी में या जूल में। किसी वस्तु के तापमान को किसमें व्यक्त किया जाता है साथियों, तो ध्यान रखिएगा उसके डिग्री तापमान में व्यक्त किया जाता है। और यहाँ पर आपको बी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, बिल्कुल करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर तीन पे, जिसमें साथियों क्वेश्चन नंबर तीन में कहा जा रहा है कि तापमान नापने का उचित सूत्र है। सभी को मालूम होना चाहिए साथियों तापमान नापने का जो सूत्र होता है वो क्या होता है। तो इसमें जो तापमान नापने का सूत्र होता है आर अपान फोर बराबर आपका सी अपान फाइव होता है। और यहाँ पर जो आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर सी, क्वेश्चन के अनुसार बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है आर अपान फोर बराबर सी अपान फाइव। याद रखिएगा इसको, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर पाँच को देखिए, जिसमें कहा जा रहा है कि बर्फ का गलनांक होगा। सौ अंश यहाँ पर दिया गया और यहाँ पर अस्सी दिया गया और यहाँ पर बत्तीस दिया गया और यहाँ पर आपको जीरो देखने को मिल जाता है। लेकिन इसमें आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि इसका जो सबसे बर्फ का जो गलनांक होता है वो आपका जीरो माना जाता है। तो डी ऑप्शन हमारा सही हो जाता है क्वेश्चन के अनुसार करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर पाँच को देखिए, जिसमें कहा जा रहा है कि किसी वस्तु को दी गई उष्मा या उससे ली गई उष्मा निर्भर करती है। ए ऑप्शन पदार्थ के द्रव्यमान पर, बी ऑप्शन पदार्थ की विशिष्ट उष्मा पर, या सी ऑप्शन तापमान में अंतर पर, या डी ऑप्शन उपयुक्त सभी। तो साथियों यहाँ पर सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि इसमें जो दी गई है क्वेश्चन में ऑप्शन, ये सभी ऑप्शन जो है इस पे निर्भर करते हैं, जो कि ए बी सी तीनों ऑप्शन मैच कर रहे हैं, तो इसलिए हम ऑप्शन नंबर डी मारेंगे क्वेश्चन के अनुसार करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छः पे, जिसमें पूछा जा रहा है कि किसी पदार्थ का तापमान यदि अंश एक अंश सेल्सियस बढ़ाने के लिए जितनी उष्मा की आवश्यकता होती है वह निम्न है। ए ऑप्शन ऊष्माधारिता की, या बी ऑप्शन दिया गया था उष्मा की मात्रा, सी ऑप्शन है जल तुल्यांक, या डी ऑप्शन है गुप्त उष्मा। तो साथियों यहाँ पर सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए ऊष्माधारिता। ए ऑप्शन हम करेक्ट आंसर मारेंगे, क्वेश्चन के अनुसार मिला लीजिएगा।
आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सात पे, जिसमें कहा जा रहा है कि निम्न में से कौन सा तापमान में संदर्भित है, जैसे कि ए ऑप्शन ऊर्जा का एक रूप है, बी ऑप्शन यह उष्मा की आवश्यकता बताता है, सी ऑप्शन इसकी इकाई कैलोरी है, या डी ऑप्शन यह कैलोरीमीटर से मापा जाता है। तो साथियों यहाँ पर सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि इसका एक जो रूप है, जो संदर्भित रूप है, वो ऊर्जा है और ऊर्जा का एक रूप है किसका, तापमान से संदर्भित का। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाता है करेक्ट आंसर क्वेश्चन के अनुसार। क्वेश्चन नंबर आठ पे आते हैं, जिसमें कहा जा रहा है कि रेखीय प्रसार गुणांक की इकाई क्या होती है। ये ऑप्शन प्रति अंश सेल्सियस संख्या या प्रति मीटर लंबाई प्रति जीरो अंश सेल्सियस संख्या, या यहाँ पर आपको अदर अदर ऑप्शन देखने को मिल जाता है। लेकिन साथियों यहाँ पर आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए प्रति अंश सेल्सियस संख्या, जो कि आपको सी ऑप्शन देखने को मिलता है। बिल्कुल करेक्ट आंसर मिला लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर नौ पे आते हैं, जिसमें पूछा जा रहा है कि फारेनहाइट मापने या फारेनहाइट पैमाने में पानी का उबाल बिंदु होता है कितना यहाँ पर अंश होता है, बत्तीस अंश होता है या सौ अंश होता है या दो सौ बारह अंश होता है या दो सौ तिहत्तर अंश होता है। तो साथियों यहाँ पर इसका सही आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि ये जो होता है दो सौ बारह अंश सेल्सियस होता है। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाता है, क्वेश्चन के अनुसार मिला लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं साथियों क्वेश्चन नंबर दस पे, जिसमें कहा जा रहा है कि जिस तापमान पर कोई द्रव्य गैस में बदलने लगता है तो उस तापक्रम को उस द्रव्य का गलनांक कहते हैं। पानी का क्वथनांक होगा ए ऑप्शन जीरो अंश या बत्तीस अंश या अस्सी अंश या सौ अंश। तो साथियों ध्यान रखिएगा क्वेश्चन नंबर दस में आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी सौ अंश, जो कि यहाँ पर आपको डी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। बिल्कुल करेक्ट आंसर मिला लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह पे, जिसमें ग्यारह में पूछा जा रहा है कि उष्मा की वह मात्रा जो पदार्थ के एक ग्राम भार का तापमान एक अंश से बढ़ाने के लिए आवश्यक होता है। ये ऑप्शन विशिष्ट गुरुत्व या बी ऑप्शन दिया गया अपेक्षित गुरुत्व या सी ऑप्शन विशिष्ट उष्मा या डी ऑप्शन दिया गया अपेक्षित उष्मा। तो साथियों यहाँ पर सही हो जाता है ऑप्शन नंबर सी विशिष्ट उष्मा। सी ऑप्शन हम करेक्ट आंसर मारेंगे, क्वेश्चन के अनुसार मिला लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बारह पे, जिसमें कहा जा रहा है कि किसी पदार्थ में उष्मा की मात्रा होती है, ए ऑप्शन पीबीटी या एमएसटी या एमएस या एमएसजी। तो साथियों उष्मा की जो मात्रा होती है जो यहाँ पर करेक्ट दिया गया ए दिया गया पीबीटी होती है, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाता है करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर तेरह को देखिए, जिसमें पूछा जा रहा है कि ताप जो सेल्सियस और फ़ारेनहाइट पैमाने पर समान पाठ देता है, जैसे कि जीरो अंश या तीस अंश या माइनस चालीस या यहाँ पर पचास दिया गया है। तो साथियों ये जो क्वेश्चन था ये दस में भी है क्वेश्चन, जो ट्वेल्थ पास किए हैं या जो लोग दसवीं पास किए हैं उनको देखने को मिल जाता है ऐसे क्वेश्चन। तो यहाँ पर आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर सी, माइनस आपका चालीस जो होता है इस पर क्या होता है सेल्सियस और फ़ारेनहाइट पैमाने के अनुसार ये जो माइनस चालीस होता है ये बिल्कुल इसका सेम आता है, समान आता है, चालीस ही आता है। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाता है क्वेश्चन के अनुसार। क्वेश्चन नंबर चौदह को देखते हैं, जिसमें कहा जा रहा है कि जल का ताप यदि जीरो अंश सेल्सियस से दस अंश सेल्सियस तक बढ़ाने पर इसका आयतन होगा। ए ऑप्शन घटता है, बी ऑप्शन बढ़ता है या लगातार बढ़ता है, या सी ऑप्शन दिया गया पहले घटता है और फिर बढ़ता है, डी ऑप्शन दिया गया कि पहले बढ़ता है फिर घटता है। तो यहाँ पर आपका सही हो जाता है साथियों ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल करेक्ट आंसर, पहले घटता है और फिर बढ़ता है। सी ऑप्शन सही हो जाता है क्वेश्चन के अनुसार करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह पे, जिसमें साथियों क्वेश्चन नंबर पंद्रह में कहा जा रहा है कि यदि किसी धातु का क्षेत्रीय प्रसार गुणांक यदि बीटा है तो उसका आयतन प्रसार गुणांक होगा बीटा बाई टू होगा या थ्री बीटा होगा या थ्री बीटा बाई टू होगा या टू बीटा बाई थ्री होगा। तो देखिए इसका जो सही हो जाता है साथियों आयतन प्रसार गुणांक का जो सही यहाँ पर हो जाता है वो आपका ऑप्शन नंबर सी देखने को मिलता है correct answer, three beta by two होता है। तो सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह पे, जिसमें कहा जा रहा है कि अंगूठी के आकार का एक धातुवीय टुकड़ा गर्म किया जाता है, यदि धातु में विस्तार हो तो अंगूठी का छिद्र क्या होगा उस समय, बढ़ेगा या संकुचित रहेगा अर्थात संकुचित होगा, या सी ऑप्शन अंगूठी की चौड़ाई के अनुसार विस्तृत या संकुचित होगा, या डी ऑप्शन विस्तार गुणांक के मान के अनुसार बढ़ेगा या घटेगा। तो साथियों यहाँ पर सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए कि वो बढ़ेगा। क्या होगा, अंगूठा का जो छिद्र होगा वो बढ़ेगा, ध्यान रखिएगा। तो C option sorry A option आपका सही हो जाता है करेक्ट आंसर क्वेश्चन के अनुसार। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह पे, जिसमें साथियों सत्रह में कहा जा रहा है कि किसी ठोस लोहे की गेंद को गर्म करके या गर्म करने पर सबसे अधिक प्रतिशत वृद्धि होती है। ए ऑप्शन आयतन में, बी ऑप्शन क्षेत्रफल में, या सी ऑप्शन त्रिज्या में, या डी ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। तो साथियों यहाँ पर सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, आयतन में क्या होती है, वृद्धि होती है। किसकी वृद्धि होती है, तो प्रतिशत वृद्धि होती है। तो ए ऑप्शन आपका सही हो जाता है करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर अठारह को देखिए, जिसमें साथियों कहा जा रहा है कि बर्फ के दो टुकड़े को दबाने पर एक टुकड़ा बन जाता है, ऐसा क्यों होता है, रीजन यहाँ पर पूछ रहा है। तो देखिए ये भी क्वेश्चन आपका ट्वेल्थ और यहाँ पर दसवीं में देखने को मिलता है बार बार, और ये क्वेश्चन काफ़ी इजी भी है और ये आपका साइंस में कई बार क्वेश्चन पूछा भी गया है। तो यहाँ पर आपका सही हो जाता है साथियों option number B correct answer. दाब बढ़ाने पर गलनांक क्या होता है, घटता है, ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर कंफ्यूजन करने के लिए भी आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे, जैसे कि दाब बढ़ने पर गलनांक घटता है, या वायुमंडल से उष्मा अवशोषित होती है, या वायुमंडल से उष्मा निष्क्रित होती है। इस तरह के आपको कंफ्यूजन देखने को मिल जाता है, लेकिन इसमें आपका सही हो जाता है option number B correct answer. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नौ पे। ये भी क्वेश्चन आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन कई बार परीक्षा में पूछा गया है कि सेल्सियस तथा फ़ारेनहाइट पैमाने में संबंध क्या है, मतलब इसका जो संबंध का जो सूत्र होता है वो क्या होता है। तो देखिए साथियों यहाँ पर आपको बी ऑप्शन देखने को मिलता है करेक्ट आंसर, जो सेल्सियस बराबर यहाँ पर दिया गया पाँच बट्टे नौ और यहाँ पर क्वेश्चन में फ़ारेनहाइट माइनस यहाँ पर बत्तीस दिया गया, ये आपका सही हो जाता है। और इस पर मैंने नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको लेके आऊँगा इस पर सवाल, तो इसको आप नोट कर लीजिएगा सवाल क्वेश्चन को यहाँ पर, और यहाँ पर सूत्र को भी आप नोट कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर बीस पे, जिसमें कहा जा रहा है साथियों कि यह ताप जिस पर बर्फ, पानी और इसका वाष्प संतुलन में रहते हैं कहा जाता है। ए ऑप्शन हिमांक बिंदु, बी ऑप्शन क्वथनांक बिंदु, सी ऑप्शन क्रांतिक बिंदु और सी डी ऑप्शन देंगे त्रिक बिंदु। तो साथियों यहाँ पर सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी, जिसको हम त्रिक बिंदु के नाम से जानते हैं। उम्मीद है साथियों आपको जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो पर लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा।